फ्रेंड्स IPL 2020 शुरू होने में अभी काफी समय बचा है लेकिन IPL 2020 इसका ओक्षन यानि नीलामी अब जल्दी शुरू होने वाली है और इस नीलामी को लेकर अभी कुछ समय पहले ही BCCI के एक मीटिंग कंडक्ट हुई थी इस मीटिंग में एक नए नियम को IPL में लागू करने का डिसिजन बढ़ाया गया ICC के एक नए नियम को IPL 2020 में लागू किया जाएगा पहले BCCI बिल्कुल भी एगरी नहीं थी IPL में इस नियम को लागू करने के लिए लेकिन अब BCCI न इस नए नियम को हरी जंटी दिखा दिए अपनी मंजूरी दे दिए और IPL 2020 में इस नए नियम का प्रियोग किया जाएगा मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि कौन सा नए नियम IPL 2020 में लागू हो रहा है और इसके क्या बेनेफिट्स होने वाले सारी टीमों को ये सारी इंफोर्मेशन इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाते आपकी फेवरेट टीम जीते IPL 2020 का सीजन तो नीचे कई लाइक का बिटन दियों को उसको जरूर दबा दे और हमारे चैनल को जरूर कर दे सब्सक्राइब फ्रेंट्स अभी लगबग एक मही ने पहले ही ICC ने 12th मैन को लेकर एक नया नियम बनाया था जिसके तेहत अगर कोई भी प्लियर मैच के दोरान इंजड हो जाता है और उसकी इंजडी इतनी सीरियस होतते कि उस मैच में आगे खेल नहीं पाएगा मैच में आगे भाग नहीं ले पाएगा तो उसकी जगा 12th मैन को उस मैच में मौका दिया जाता है खेलने को इससे पहले ये नियम हुआ नहीं करता था क्रिकेट में लेकिन अगस्त के बाद ये इंटरनेशनल क्रिकेट में अपलाई हो गया था BCCI ने पहले इस नियम को IPL में अपलाई करने से बिल्कुल मना कर दिया था लेकिन अभी BCCA की meeting के बाद इस बात की confirmation हो चुकी है कि IPL 2020 के season में 12th man का नियम अपलाई होगा यानि IPL के match के दोरान अगर किसी भी team का कोई player injured होता है और अगर empire के check करने के बाद ये clear हो जाता है कि वो player इस match में आगे खेलने के लिए बिलकुल भी तयार नहीं है या फिर ऐसी situation में नहीं है कि वो इस match में आगे खेल पाए तो empire उस player को बाहर कर देता है और 12th man को बुला लेता है ground में 12th man उस player के जगा बले बाजी कर सकता है और अगर वो गेंदभाज हो तो उसकी जगा गेंदभाजी कर सकता है और field पे भी उसकी जगा time spent कर सकता है लेकिन इस नियम को लेकर काफी सारे सवाल थे क्योंकि IPL के एक match में 7 Indian player होते हैं और 4 overseas player होते हैं तो BCCI के सामने काफी सारे सवाल थे कि किस परकार से इस नियम को apply किया जाएगा IPL में तो BCCI ने इस meeting के पाद सब कुछ किलियर कर दिया इस नियम को लेकर BCCI ने का है कि अगर 4 विदेशी players में से अगर कोई overseas यानि विदेशी player injured होता है तो उनकी replacement में overseas player ही मैदान में आएगा और अगर 7 Indian players में से कोई Indian player injured होता है मैच के दोरान तो उसकी replacement में भी Indian player ही आएगा यानि overseas player के injured होने पर replacement overseas player होगा और Indian player के injured होने पर replacement Indian player होगा तो ये नियम प्रियूग होने वाला है IPL 2020 के season में वैसे आप comment section में comment करके बताए ये BCCI का इस नियम को IPL में apply करने वाला decision सही है या फिर नहीं इसके साथ ही वीडियो करे like और channel को जुरूर करे subscribe